अभी तक हम इतना कंप्लीट कर चुके हैं पूरा texturing का पार्ट, अगर बात करें तो इतना हम कंप्लीट कर चुके हैं, ठीक है। तो अभी हम इसमें क्या करेंगे, मॉडलिंग तो कंप्लीट हो ही गया था, वो और टेक्सचर्स करते हैं इसके अंदर, टेक्सचर्स देखते हैं कैसे क्या कर सकते हैं टेक्सचर्स के अंदर, ठीक है। लास्ट वीडियो में आपने देखा ही था कि हमने क्या किया था, विंडो का कांच वगैरह का जो मटेरियल था वो दिया था, ऊपर रूप का दिया था, इसे नॉर्मल वाइट कलर का दिया था। इसके जो फ्रेम बने हुए हैं इसे एक मेटल टाइप का वाइट कलर का बनाया था, जिससे क्या हुआ था हमारा, एम प्रेस करता हूँ मैं, ठीक है, ये मटेरियल आ गया, ठीक है। हमने जो मेटल टाइप का जो बनाया था ये हमने मेटल, ठीक है, जो ये का ये जो था, ठीक है, ये जो हमारा जितना भी था ना, ये बॉर्डर जो थे, ये मेटल टाइप का एक मेटल बनाया था, तो हमने इस पे दिया था, इस पे भी हमने ब्लैक कलर दिया था, तो ऑलरेडी इस पे भी वही कलर हो चुका है, ठीक है। तो वाइट कलर का ये हो चुका है इसके ऊपर भी। तो अभी तक हम इतना काम कर चुके हैं। चलिए टेक्सचर्स के ऊपर थोड़ा और काम करते हैं, ठीक है। अब बात आती है और टेक्सचर्स देने की, ठीक है, तो मटेरियल्स की। तो पहले हम इसके ऊपर अगर काम करें, ठीक है, मैं ऑल्ट क्यू कर दिया मैंने, ठीक है, इसे बाहर आ गए हैं इससे, इसके ऊपर हमें टेक्सचर्स देने हैं, ठीक है। तो इसे टेक्सचर्स देते हैं। नाम आप ज़रूर रख लीजिए किसी भी जो भी चीज़ बना रहे हैं आप, ठीक है। उससे बेनिफिट आपका ये रहेगा कि आपको प्रॉब्लम नहीं आएगी मटेरियल वगैरह ढूंढने में, ठीक है। और एक चीज़ और मैं बताना चाहूँगा, अगर अभी तक किसी ने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, वीडियोस को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। आप लोगों के लिए मैंने एक यूट्यूब पे पेज बनाया है, ठीक है, ताकि आपको क्या है कि कोई भी प्रॉब्लम होती है, ठीक है, जैसे मान लो कोई भी प्रॉब्लम होती है, आप वहाँ पे अपना शेयर कीजिए प्रॉब्लम को, ठीक है, मैं भी सॉल्यूशन दूंगा, प्लस आपके और भी जहाँ जुड़ेंगे, जो हमारे साथ फ्रेंड्स जुड़ेंगे उसके अंदर, ठीक है, जिसको भी आपको वो सॉल्यूशन आता है आप उस पर वो डालिए, ठीक है, ताकि क्या होगा कि आपस में एक दूसरे की मदद हो सके। दूसरी चीज़ ये है कि आप मेरे साथ, मैं उम्मीद कर रहा हूँ कि आप मेरे साथ भी प्रोजेक्ट बनाते होंगे जो भी मैं आपको बताता हूँ, ठीक है। मैं जानबूझ के इतना हाई फाई नहीं बता रहा हूँ कि आपको भाई प्रॉब्लम हो, मैं अपनी नॉलेज आपको नहीं दिखाना चाह रहा। मेरा मेन मकसद ये है कि आप ईजिली से ईजी से वे से सीख सकें, ठीक है, ताकि कोई भी आपको प्रॉब्लम ना हो। जितना ईजी हो सके मैं कोशिश करता हूँ बिल्कुल ईजी तरीके से सिखाने की। बस आपसे एक दरखास्त है कि आपको कोई भी प्रॉब्लम होती है आप कमेंट कीजिए, या मैं अपना जो फेसबुक लिंक है मैं अपना डिस्क्रिप्शन में दूंगा, आप वहां से जाके हमारे फेसबुक को लाइक कीजिए, ठीक है, और फॉलो करिए उस पेज को, ताकि क्या होगा कि आपको भी कोई भी प्रॉब्लम होती है आप वहां पे जाके उसे शेयर कीजिए प्रॉब्लम, आपका सॉल्यूशन मिलेगा। दूसरी चीज़ ये है कि आप लोग पता नहीं लाइक क्यों नहीं कर रहे हैं वीडियोस को, लाइक कीजिए, सब्सक्राइब भी कीजिए चैनल को, ताकि हमारा जो चैनल है ये और आगे बढ़ सके, इसकी ग्रोथ हो चैनल की, ठीक है, और मैं आपके लिए अच्छी अच्छी वीडियो लेके आऊँगा, ठीक है। चलो ये आगे बढ़ते हैं। तो मुझे इसको टेक्सचर्स देना है। टेक्सचर्स देने के लिए मैं इस पर क्या करता हूँ, टेक्सचर्स के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, कलर देना होता तो नॉर्मल यहाँ मैं ये बीच में से देता। टेक्सचर्स आप गूगल से कहीं से भी आप डाउनलोड कर सकते हैं, बहुत सारी, ठीक है, गूगल पे डालेंगे टेक्सचर्स तो फ्री के टेक्सचर्स मिल जाएंगे आपको, वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हो, ठीक है। मैं फिर टेक्सचर्स का तरीका बताता हूँ। ये बॉक्स जो बना हुआ है कलर के सामने, इस पर क्लिक करेंगे, बिटमैप पे जाएंगे, जहाँ पे भी आपका टेक्सचर्स का फोल्डर है, ठीक है, आप वहाँ पे जाएंगे और वो फोल्डर के अंदर, ठीक है, टेक्सचर्स का जो फोल्डर है वहाँ पे जाएंगे और उसे प्रोवाइड करेंगे, ठीक है। मुझे ये ब्रिक्स वॉल का ये वाला टेक्सचर इस टाइप का मुझे कुछ, ठीक है, इस टाइप का मैं कुछ देना चाह रहा हूँ इस पर टेक्सचर्स, ठीक है। तो मैं ये वाला टेक्सचर इस पर ले लिया मैंने, यहाँ से ओपन कर लेंगे, ठीक है। तो आप अपना जो अगर मटेरियल देखना चाहें कि हमारा मटेरियल बन कैसा रहा है, तो आप यहाँ पे डबल क्लिक करके ये देख सकते हैं, ये हमारा मटेरियल है जो हमें इस पे देना है, ठीक है। फिर दोबारा हम जाएंगे यहाँ होम पेज पे जाएंगे, तो अभी आप देखेंगे ये बिल्कुल फ्लैट फ्लैट टाइप का है, तो इसे हमें बम्प मैप देना पड़ेगा, ठीक है। जो उभार होता है ना किसी भी चीज़ का, ठीक है, वो आता है उससे। तो यहाँ पे जाएंगे बम्प में, बम्प मैप में देंगे, तो बिट मैप पे जाऊँगा मैं, ठीक है। और यहाँ से मैं ये इसका एक, ठीक है, आप देखिए ये एक मैप का वो है, इस पर मैं मैप दे दे रहा हूँ, ठीक है। यहाँ से मैंने इसे ओपन करा लिया है, ठीक है। तो ये बम्प मैप देखेंगे कि आपको ये लाइन कितनी प्यारी प्यारी दिख रहा है, ओरिजिनल टाइप का दिख रहा है, ठीक है। और एक चीज़ और कर सकते हैं इसके अंदर, मैं रिफ्लेक्शन मैप भी दे देता हूँ, ठीक है। रिफ्लेक्शन मैप के लिए दोबारा मैं वहाँ पे गया, ठीक है, और मैं ये वाला इसको कॉन्क्रीट हाइट वाला इस पर दे देता हूँ, तो आप देखेंगे रिफ्लेक्शन आ गया थोड़ा सा, ठीक है। और हमारा मटेरियल जो है अच्छा लग रहा है। और ठीक है, अगर ग्लोसीनेस का देना है आपको, ग्लोसीनेस का भी वहीं से दे सकते हैं, ठीक है। ठीक है, आप देखेंगे ये हमारा मटेरियल बन चुका है। अब अब बात आती है अप्लाई करने की, ठीक है। अब मैं क्या कर रहा हूँ, सीधा यहाँ से इसे सिलेक्ट करके यहाँ से असाइन कर दिया, शो शेडेड कर दिया, ठीक है। आप देखेंगे कि ये हमारा इस पर टेक्सचर्स आ गया है, लेकिन जिस तरीके का हमें चाहिए अभी वो पूरा सेट नहीं हुआ है। रीजन ये है, इस पर लगेगा UVW map, ठीक है। तो यहाँ पे जाएंगे हम ऊपर, यहाँ पे लगाएंगे UVW map, ठीक है, ठीक है। UVW map देखते के साथ ही आप देखिए किस टाइप का हो गया। हम यहाँ से देंगे इसे बॉक्स, ठीक है। आप जैसा चाहें उसके हाइट वगैरह उतनी कम ज़्यादा यहाँ से कर सकते हैं, ठीक है, ठीक है। आप यहाँ पे टेक्सचर्स देखिए कैसा हो रहा है, आप कम ज़्यादा यहाँ से कर सकते हैं, ठीक है। आप देखिए ये इतना ठीक है, ठीक है। कम ज़्यादा आप अपने हिसाब से जितनी आपको रिक्वायरमेंट है, ठीक है, सीन के अंदर जब तक सेट ना बैठ जाए उतना आप देंगे। हमें मेन जो है अभी फ्रंट का व्यू दिखेगा, तो हमें फ्रंट का देखना है इसके अंदर कि किस टाइप का दिख रहा है, ठीक है, ठीक है। मेरे हिसाब से इतना इनफ है, मैं इतना ही पे ही रख रहा हूँ इसे, ठीक है। आप चाहें तो इसे कम ज़्यादा अपने अकॉर्डिंग रखेंगे वहाँ पे, ठीक है। आप देखिए टेक्सचर इस पर हमारा आ चुका है, ठीक है, रेंडरिंग में जो कि अच्छा दिखाई देगा। अब बात आती है रूफ की, ठीक है। रूफ में मैं कलर नहीं देना चाहता, इस पर भी कुछ टेक्सचर्स देना चाहता हूँ, ठीक है। उसके लिए क्या कर रहा हूँ मैं, सिंपली टेक्सचर्स के अंदर गया, ठीक है। यहाँ पे जो ये रूफ का दिया हुआ है हमने, ठीक है, एक नॉर्मल कलर दिया हुआ है, ठीक है। ये वाला कलर हमारा शायद रूफ का है, ठीक है, ये रूफ का है। इसे मैं क्या करूँगा, टेक्सचर्स देना चाह रहा हूँ। तो टेक्सचर्स के लिए क्या करूँगा, वहीं टेक्सचर्स फोल्डर में जाऊँगा, ठीक है, और जहाँ पे भी आपने कुछ टेक्सचर्स रखे हुए हैं, ठीक है, मान लो मेरे को ये रूफ का ये नॉर्मल बेसिक कलर देना है इस टाइप का, प्रीव्यू दिखा देता हूँ आपको मैं, ठीक है। मैं ये वाला मान लो कलर देना है नॉर्मल रूफ पे, तो ये मैंने सेलेक्ट किया, यहाँ से ओपन कर लिया, ठीक है। तो आप देखेंगे कि हमारे जो है ये टेक्सचर्स यहाँ पे, ठीक है, शो नहीं कर रहा, तो आप देखिए शो करेगा, ठीक है, किस टाइप का है। अब मुझे इसमें से हल्का सा उभार चाहिए, उभार के लिए देखिए बिल्कुल बिल्कुल फिट हो गया है, ठीक है, मैं ज़्यादा छेड़छाड़ इसमें करने की जरूरत नहीं है, ठीक है। उभार के लिए मैं नीचे जाऊंगा बम्प के अंदर, ठीक है, यहाँ बम्प मैप है, बम्प मैप मैं इसे दे दूंगा, ठीक है। बम्प मैप क्या होता है, नॉर्मली एक black and white pictures type का होता है, ठीक है। ये देखिए हमारा है यही बिल्कुल, देखिए मैं प्रीव्यू दिखाता हूँ आपको, ठीक है, है बिल्कुल यही, इसी का ही वो होता है, बस खाली क्या होता है उसमें ब्लैक एंड व्हाइट होता है। व्हाइट वाली जगह पे जहाँ होता है वहाँ पे उभार आएगा, जहाँ ब्लैक वाला है वो थोड़ा दबा रहता है, ठीक है। तो मैं ये वाला इस पर टेक्सचर्स दे दिया है, ठीक है। आप देखेंगे तो और ज़्यादा इस पर ओरिजिनलिटी दिखती है। दूसरी चीज़ है, मैं इसमें एक चीज़ और देना चाहता हूँ यहाँ से, ठीक है, बेसिक पैरामीटर्स के अंदर मैं इसे रिफ्लेक्शन देना चाहता हूँ। रिफ्लेक्शन के लिए मेरा, ठीक है, मैं ये वाला दे देता हूँ, इसे कलर हाइट दे देते हैं, रिफ्लेक्शन थोड़ा आ जाएगा, ठीक है। मेरा इतना कंप्लीट हो गया है, ठीक है। आप देखेंगे मैंने रूप का मटेरियल इसे दे दिया है, ठीक है, रूप का दे दिया है मैंने, इस पर ये वाला टेक्सचर्स भी दे दिया है। अब बात आती है ये वाले पे, ठीक है, ठीक है, इस पे भी एक ही मटेरियल लगा हुआ है, हम अपने हिसाब से होगा, क्योंकि सेम मिलेगा नहीं, क्योंकि ये मेरा प्रोजेक्ट नहीं है तो मेरे पास सेम ये मटेरियल नहीं है, ठीक है। तो मैंने भी गूगल से ये डाउनलोड किया है, तो गूगल से आप भी डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। तो मैंने अब इस पे देना चाहता हूँ मटेरियल, तो सिंपली क्या करूँगा, इसके लिए मैं एक कोई नया मटेरियल ले लेते हैं, ठीक है। यहाँ पे गया मैं, बिटमैप पे गया, ठीक है, और इसके लिए मैं, ठीक है, ये वाला मटेरियल ले लेता हूँ इसके लिए, ठीक है, और इसे ओपन करता हूँ, दिखा देता हूँ आपको ये मटेरियल किस टाइप का है। ये कुछ इस टाइप का मटेरियल है, ठीक है। और उसके बाद क्या कर रहा हूँ मैं, इसे मटेरियल को, ठीक है, बम्प दूंगा थोड़ा सा, ठीक है, बम्प देना है इसके अंदर। तो बम्प यहाँ हमारा आपको यहाँ ऐसा ही अंदर की तरफ जाएंगे तो यहाँ गो टू पेरेंट जाना पड़ेगा, या मैप्स के अंदर बम्प मिलेगा आपको, ठीक है। तो ये बम्प देंगे इसके अंदर, ठीक है। बम्प देने के लिए दोबारा मैं यहाँ पे आया और इसे बम्प वाला मटेरियल दे दिया, तो आप देखेंगे कि इस पर बम्प दिखाई देने लग गया है, ठीक है। और अगर ग्लोसी का बात करें तो अगर आप चाहें तो ग्लोसीनेस भी दे सकते हैं, रिफ्लेक्शन भी दे सकते हैं, अगर मटेरियल अवेलेबल है तो आपके पास, ठीक है। तो मैं इस पर खाली ये नॉर्मल वाला, ये हाइट वाला ये है हमारा, मैं इस पर ये दे देता हूँ, तो हल्की सी शाइनिंग आ जाएगी इसके ऊपर, ठीक है। और मैं क्या कर रहा हूँ अब, सिंपली ये वाला सेलेक्ट किया और इस पर ये वाला मटेरियल मैंने असाइन कर दिया है, लेकिन अभी दिखाई नहीं दे रहा है। ये दिखाई क्यों नहीं दे रहा, क्योंकि हमने शो शेडेड नहीं किया। आपको यहाँ से शो शेडेड करना पड़ेगा, ठीक है। दिखाई दे गया है, ठीक है। मैं इसे ऑल्ट क्यू के साथ आइसोलेट कर लेता हूँ। आप देखेंगे हमारे ये वाला हिस्सा हमें दिख रहा है, ठीक है, दिखेगा। तो इसको हम क्या करेंगे, अभी UVW map से सही करेंगे। देखिए UVW, आप UVW map यहाँ से दे सकते हैं, मैंने इसे दे दिया, लेकिन अभी कुछ नहीं दिखाई दे रहा, ठीक है। मैंने यहाँ से किया इसे बॉक्स, तो आप देखेंगे दिखेगा, लेकिन ये बॉक्स बहुत ज़्यादा बड़े बड़े हो जा रहे हैं, ठीक है। तो हम इसका साइज़ यहाँ से कम करेंगे, ठीक है, आप भी यहाँ से कम कर सकते हैं। ठीक है, आप देखेंगे, ठीक है, साइज अभी ऐसे तो मैंने कम कर दिया, अब ऊपर से चौड़ाई जो कम है, ठीक है, वो चीज़ यहाँ से कम कर देंगे। ठीक है, ठीक है, आप देखेंगे कि हमारा ये टेक्सचर बिल्कुल सेट हो गया है, अब सही लग रहा है। ठीक है, और आप देखेंगे वहाँ पे, अब मैं कर देता हूँ इसे एक बार। ठीक है, हमारे व्यू में दो टेक्सचर्स हमने दे दिए हैं, तीन दे दिए हैं इसके अंदर, ग्लास का हो गया है। अब हमारे जो फ्लोर के टेक्सचर्स हैं वो थोड़े बच गए हैं इसके अंदर, जैसे कि ये ग्रास का बच गया है, ये नीचे का यहाँ पे थोड़ा रोड टाइप का है, ये बच गया है, कंक्रीट का जो मटेरियल है ये बच गया है हमारा। ठीक है, अभी ये टेक्सचर्स इसमें देखते हैं कैसे देंगे। ठीक है, ये अब ये देखिए ये पूरा है, पूरा एक ये नीचे एक बड़ा फ्लोर है। ठीक है, अगर हम इस पे देंगे तो इसे हमें मल्टी सब्जेक्ट सब ऑब्जेक्ट देना पड़ेगा। ठीक है, एक पे, लेकिन एक और तरीका मैं आपको बिल्कुल ईजी तरीका बताता हूँ। एक इस पर आप एक बॉक्स बना लीजिए। ठीक है, आधे ही हिस्से में जैसे जितने एरिया में ये है उतने पे बॉक्स बना लीजिए और इतने एरिया में हम ग्रास के लिए बनाएंगे। तो उसके लिए मैं क्या कर रहा हूँ, सबसे पहले, ठीक है, टॉप टॉप में नहीं एक काम करते हैं हम, यहीं से बन जाएगा, बॉक्स बनाते हैं एक। यहाँ से मैंने क्लिक किया, ठीक है, और एक बॉक्स ले लेते हैं, मटेरियल वाला भी मैं बंद कर देता हूँ। ठीक है, बॉक्स बनाना है हमें, ऑटो ग्रिड ऑन कर दिया। ठीक है, यहाँ से मैंने स्टार्ट किया बॉक्स का और ये बॉक्स का हमारा बनेगा यहाँ तक। ठीक है, हल्की सी इस पर हाइट दे देंगे। ठीक है, और इसे टॉप व्यू से जाके टी प्रेस किया मैंने। ठीक है, इसे मैंने पहले कन्वर्ट कर दिया एडिटेबल पॉली के अंदर और यहाँ से मैंने सेलेक्ट करके इसको, ठीक है, डब्लू प्रेस करेंगे, इसे सही लोकेशन पे सेट कर दीजिए। ठीक है, और यहाँ से भी बिल्कुल सेट कर दीजिए। ठीक है, कोई दिक्कत ना हो ताकि मटेरियल में। ठीक है, अब इतना हमने दे दिया इसके अंदर। ठीक है, एम प्रेस करेंगे अब। ठीक है, एम प्रेस करने के बाद क्या करना है, एक पहले मैं बेसिक इस पे मटेरियल दे देता हूँ, नीचे की भी आ जाएगा ताकि वो, ठीक है। अब इसे मैं कन्वर्ट दोबारा कर रहा हूँ, कन्वर्ट टू एडिटेबल पॉली। ठीक है, यहाँ से मैंने इसे सेलेक्ट किया, इसके पॉलीगन को ऊपर वाले पे एरिया पे देना है मुझे। ठीक है, और एक नया मटेरियल यहाँ से मैं ले लेता हूँ। ठीक है, आप अपना नाम कुछ भी रख सकते हैं ताकि आपको याद रहे कि मैंने ये मटेरियल कहाँ पे दिया हुआ है। ठीक है, ताकि आपको याद रहे, कुछ भी रख सकते हैं, अपना जो भी नाम है आपको याद रहे ताकि, ठीक है। तो मैं इस पर एक मटेरियल दे देता हूँ। ठीक है, कुछ इस टाइप का है ये, वाइट प्लास्टर टाइप का। ठीक है, तो मैं इसे यहाँ से मटेरियल दे देता हूँ, आपको दिखा देता हूँ ये मटेरियल है किस टाइप का। ये कुछ इस टाइप से आएगा। ठीक है, इसे मैं मैप देने पड़ेंगे, ये थोड़ा सा ज़्यादा रफ टाइप का दिखाना चाह रहा हूँ, तो मैं इसमें जो मटेरियल मैप दूंगा ठीक है, वो देखिए दो तरह से होता है, एक बम्प होता है वो भी उबड़ खाबड़ थोड़ा सा होता है, जो शेप होता है बिल्कुल फ्लैट नहीं, उबड़ खाबड़ या थोड़ा हल्का सा उसमें, ठीक है, फ्लैट नहीं होता, थोड़ा सा वो दिखाने के लिए होता है। और डिस्प्लेसमेंट थोड़ा ज़्यादा दिखाने के लिए होता है। जैसे रोड पे देखा होगा बजरी वगैरह का जो होता है, रोड जो बनता है वो बहुत ज़्यादा उसमें उबड़ खाबड़ होता है, लेकिन दीवार्स वगैरह में बम्प यूज होता है, हल्का सा होता है, क्योंकि बिल्कुल हल्का सा उबड़ खाबड़ होता है, फ्लैट बिल्कुल चिकना नहीं होता है वो, ठीक है। तो इसके अंदर हम डिप्लेसमेंट एक मैप देना चाह रहा हूँ मैं, ठीक है। तो आप देखिए डिप्लेसमेंट में देते के साथ ही इसकी शक्ल पूरी चेंज हो गई है कैसी, ठीक है। लेकिन इतना हमें डिस्प्लेसमेंट नहीं देना है, ठीक है। यहाँ पे अभी देखेंगे तो आप कितना है, हंड्रेड परसेंट है, मैं यहाँ से इसे थर्टी परसेंट कर लेता हूँ, ठीक है। तो आप देखिए हल्का सा ये उबड़ खाबड़ बन गया है। और इसमें मैं थोड़ा सा अभी जो इतना है इसमें मैं रिफ्लेक्शन देना चाहता हूँ, ठीक है। रिफ्लेक्शन के लिए दोबारा मेरे पास एक रिफ्लेक्शन का मैप है, मैंने रिफ्लेक्शन दे दिया, ठीक है। आप चाहें तो ये इसका आप कॉम्बिनेशन भी रख सकते हैं कि मान लीजिए मुझे ये रिफ्लेक्शन थोड़ा सा देना है यहाँ से, अभी रिफ्लेक्शन नहीं दिखाई देगा क्योंकि मैप का है यहाँ पे, आप जाएंगे नीचे वहाँ पे, ठीक है, यहाँ पे रिफ्लेक्शन आपको दिखाई देगा, जहाँ पे रिफ्लेक्शन मैप दिया हुआ है, हंड्रेड परसेंट लिखा है, हंड्रेड परसेंट मतलब पूरा ये मैप दिखा रहा है। इसमें हम कर लेते हैं फिफ्टी, तो क्या होगा, ये फिफ्टी परसेंट तो हमने जो ये लगाया है इस पर अपने हिसाब से वो दिखाएगा, और फिफ्टी परसेंट जो मैप लगाया है उसका दिखाएगा, ठीक है। तो ये हमने बना लिया है एक मटेरियल, और मैं इस पर असाइन कर दे रहा हूँ, शो शेडेड कर देते हैं, ठीक है। आप देखेंगे तो ये किस टाइप का दिखाई दे रहा है, ठीक है, ये कुछ इस टाइप का दिखाई दे रहा है, ठीक है। और इस पे क्या करते हैं अभी हम, ये वाला दिखाई दे रहा है कुछ इस टाइप का, तो इसके अंदर अभी हम यू वी डब्ल्यू मैप पहले आइसोलेट कर देता हूँ मैं ऑल्ट क्यू से, ठीक है। और यहाँ से मैं इस पे, ठीक है, यू वी डब्ल्यू मैप लगाने जा रहा हूँ, ठीक है। आप भी देखिए क्या चेंजेस है आएगा इसमें, ठीक है। यू वी डब्ल्यू मैप मैं लगा देता हूँ इसके अंदर, ठीक है। आप भी पहले इसे बॉक्स रखेंगे यहाँ से, और साइज आप यहाँ से देख लीजिए कि कितना यहाँ क्या चेंज आ रहा है यहाँ पे, ठीक है। कम करना है कम कर लीजिए, ज़्यादा करना है ज़्यादा कर लीजिए, ठीक है। और दूसरा, ठीक है, और आप यहाँ से टाइलिंग भी दे सकते हैं अगर चाहें तो इसको टू टू ज़्यादा छोटा हो गया, ठीक है, ये दिख नहीं रहा है बिल्कुल भी, ठीक है। मैं वन वन दे रहा हूँ यहाँ पे, दोबारा वन कर दिया, ठीक है। और यहाँ पे कुछ इस टाइप का ये मटेरियल बन गया है। तो मैं इसे एंड आइसोलेट कर देता हूँ और आपको दिखाता हूँ ये कुछ इस टाइप का ये बन गया है, ठीक है। आप चाहें तो और दूसरा मटेरियल भी दे सकते हैं, ठीक है, जो अवेलेबल है। मेरे को ये वाला ठीक लग रहा था थोड़ा सा, क्योंकि ये थोड़ा मैच कर रहा था इससे यहाँ से, ठीक है, तो मैंने ये वाला दे दिया। अब बात आती है यहाँ पे हमारी, ठीक है, हमें देना है इसके अंदर, ठीक है, अभी हमें देना है यहाँ पे भी ग्रास का मटेरियल। तो ग्रास के मटेरियल के लिए हमें सिंपली क्या करना पड़ेगा, उसके लिए भी मुझे एक बॉक्स बनाना पड़ेगा, जैसे ये बनाया था उसी के तरीके से हम ये बनाएंगे, मटेरियल देंगे ग्रास का। मैंने यहाँ से बॉक्स ले लिया है, सिंपली मैं यहाँ से सिलेक्ट करके बॉक्स बना दे रहा हूँ ऐसे एक, ठीक है।
ठीक है, फ्रंट से जाके देख लीजिए हाइट कितनी देना चाह रहे हैं आप इसमें, हल्की सी हाइट चाहिए क्योंकि हमें ज़्यादा देनी नहीं है, इतनी इनफ है। ठीक है, अब आपको ये देखिए ये थोड़ा कम लग रहा है अगर बाई चांस, तो हम क्या करेंगे इनकी हाइट बढ़ा देंगे। ठीक है, बढ़ाने के लिए सिंपली हाइट यहाँ से हम बढ़ा देंगे इसकी। ठीक है, और इसकी हाइट हमने बढ़ा दी है। तो अब क्या करेंगे, इसी को मैं कॉपी करके जितने भी हैं ये मैंने कर दिया डिलीट यहाँ से, और इसी को मैं कॉपी कर रहा हूँ आगे की तरफ। ठीक है, मुझे कितने चाहिए, चार पाँच जितने भी चाहिए, चार चाहिए तो मैं चार कॉपी कर लिए हैं। ठीक है, खाली इसको सही जगह पे सेट करना है आपको। ठीक है, अपने हिसाब से, ठीक है, आप इधर उधर सेट कर लीजिएगा इसे। ठीक है, जितनी आपको रिक्वायरमेंट है उसके अकॉर्डिंग आप इसे सेट कर लेना। ठीक है, अगर आप चाहें तो और पास पास करके भी इसे और एक एक्स्ट्रा और बना सकते हैं। ठीक है, मेरे को इतने ही सही लग रहा है, मैंने इतना ही रख रहा हूँ मैं इसे। ठीक है, एक इसे यहाँ करके और शिफ्ट के साथ एक और ड्रैग कर लेते हैं, कॉपी कर लेते हैं और इसे यहाँ पे हल्का सा कर देते हैं। ठीक है, ये हमारा बन चुका है। अब बात आती है, मुझे देखो मटेरियल मेरे को देना है इसके ऊपर। ठीक है, लेकिन अभी ये देखिए पूरा शेप देना है। ठीक है, तो इस शेप के लिए मैं क्या करूँगा, इस पर लगा रहा हूँ मैं यहाँ से, आप देखिए यहाँ से मैं इस पर लगा रहा, पहले कन्वर्ट कर रहा हूँ इसे एडिटेबल पॉली के अंदर, और इस पर दूंगा मैं यहाँ से लूप, एडिट के अंदर जाएंगे यहाँ पे और स्वीप लूप दूंगा। ठीक है, अब आप देखिए लूप कैसे यहाँ पे देना है। ठीक है, ठीक है, यहाँ पे हमारा हिस्सा थोड़ा अंदर जाएगा तो मैंने यहाँ पे एक लूप बना दिया। ठीक है, यहाँ पे हमारा एक हिस्सा फिर चेंज होएगा, मैंने यहाँ पे भी लूप बना दिया। ठीक है, ये जाएगा पूरा यहाँ से लेके आगे तक जाएगा। ठीक है, अब बात आती है यहाँ पे हमारा एक हिस्सा यहाँ पे भी जाएगा, पूरा आगे तक बना दिया। ठीक है, अब क्या करेंगे, सिंपली हम पॉलीगन सेलेक्ट करेंगे। ठीक है, इसे मैं कर लेता हूँ आइसोलेट, हटाई देता हूँ इसे भी थोड़ी देर के लिए, हाइड कर देता हूँ। ठीक है, हाइड सिलेक्शन कर दिया है। ठीक है, आप देखेंगे मुझे खाली इसका पॉलीगन का एक ये वाला हिस्सा सेलेक्ट करना है। ठीक है, ये वाला हिस्सा सेलेक्ट करना है। ठीक है, और इसे मैं यहाँ से कर दूंगा, इसे कलर वाले को भी बंद कर देता हूँ, यहाँ से मैं एक्सट्रूड करूँगा। ठीक है, ओके कर दूंगा, और जितना मेरे को पीछे तक करना है वहाँ तक हम इसे एक्सट्रूड कर देंगे। ठीक है, अब बात आती है, देखिए ये हल्का सा ही गैप बच गया है, तो हम क्या करेंगे उसके लिए, ठीक है, ये वाला एरिया सेलेक्ट करा मैंने। ठीक है, ठीक है, अच्छी चीज़ बनाने के लिए हमेशा टाइम लगता है। ठीक है, आप ये मत सोचिएगा कि कोई जादू लग जाता है।
आप भी बनाइए, एक दिन एक्स्ट्रा लगेगा लेकिन चीज़ ऐसी बनाइए कि आपको लगे कि हाँ कुछ बनाया है, कोई भी देखे तो कहे वाव करे, ठीक है। तो अच्छी चीज़ें बनाइए, ठीक है। देखिए मैंने यहाँ पे दे दिया इसे, ठीक है। अब बात आती है इसकी, मैं यहाँ से सेलेक्ट किया इसे, ठीक है, और दोबारा मैं इसे कर दे रहा हूँ यहाँ से एक्सट्रूड, ठीक है, और यहाँ से मैंने इसे एक्सट्रूड किया, लेकिन एक्सट्रूड जितना करना है मुझे खाली यहाँ तक करना है, ठीक है। मैं खाली यहाँ तक इसे एक्सट्रूड कर दिया है, ठीक है। अब बात आती है यहाँ की, ठीक है, मैं इसे भी एक्सट्रूड कर देता हूँ, लेकिन जितनी रिक्वायरमेंट है हम उतना ही करेंगे, ठीक है, ज़्यादा नहीं करेंगे। हमें हल्का सा कंट्रोल जेड किया मैंने, ओके कर देते हैं पहले और फिर इसे सेट कर लेंगे, ठीक है। अब लास्ट एक्सट्रूड बचा हमारा, ठीक है, जो कि ये वाला है, ठीक है। इसे मैंने यहाँ से एक्सट्रूड कर देता हूँ, ओके कर देता हूँ, और सही लोकेशन जहाँ से दिखाई दे है उसे हम इसे सेट कर देंगे, ठीक है। आप देखेंगे कंट्रोल एस प्रेस किया मैंने, और जो हमने हाइड किया था उसे कर देते हैं अनहाइड ऑल, राइट क्लिक करके हो जाता है ये, ठीक है। ये वॉल हमारी आ गई है। अब जितने एरिया में हमें घास चाहिए वो बन चुका है हमारा एरिया, ठीक है। और दूसरा भी तरीका, आप लाइन लेके यहाँ से पूरे पे और उसे इस लाइन के अंदर मिलेगी लाइन, आपको पूरा लाइन से सेलेक्ट करके वहाँ से भी एक्सट्रूड कर सकते हैं। लेकिन वहाँ कई बार प्रॉब्लम आ जाती है, प्रॉब्लम ये आती है कि एक्सेस हमारे सही ढंग से सेट नहीं होते, वो ऊपर नीचे हो जाते हैं, तो वो प्रॉब्लम क्रिएट करने लग जाता है। अब मुझे घास का मटेरियल देना है, इस पर मैंने एम प्रेस किया और यहाँ से मैं एक ग्रास बनाऊंगा, ग्रास का material G R A grass लिखा मैंने यहाँ पे। सिंपली ग्रास का जहाँ मटेरियल अगर आपको ले रखा हुआ है आप वहाँ पे जाएंगे ग्रास के मटेरियल के अंदर, ठीक है। ग्रास का मैं मटेरियल ये वाला देना चाह रहा हूँ, ठीक है। आप बना दिखा भी देता हूँ ये किस टाइप का दिख रहा है, ठीक है। ये ग्रास का कुछ इस टाइप का मटेरियल है हमारा, और मैं इसके अंदर दूंगा यहाँ से, ठीक है, थोड़ा सा हल्का सा रिफ्लेक्शन हर एक चीज़ में होता है, मैंने हल्का सा रिफ्लेक्शन दे दिया और नीचे जाके उसमें दे दूंगा बम्प, ठीक है। बम्प नहीं या डिस्प्लेसमेंट दे देते हैं, ठीक है। डिस्प्लेसमेंट देंगे लेकिन बहुत कम, या एक काम कीजिए आप बम्प ही दे दीजिए, ठीक है, क्योंकि डिस्प्लेसमेंट कई बार बहुत ज़्यादा हो जाती है, ठीक है। बम्प दे दिया मैंने सिंपली इसे, और ये जो है, ठीक है, पहले मैं इसे सिंपल ये वाला मटेरियल दे दे रहा हूँ, असाइन कर दिया, ठीक है। अब मैं क्या कर रहा हूँ, इसे सेलेक्ट किया मैंने मटेरियल को, ठीक है, हमें क्योंकि ये जो देना है ये ऊपर वाले पॉलीगन पे खाली देना है, ठीक है। तो मैंने इसे सेलेक्ट किया यहाँ से, ठीक है, और कन्वर्ट कर दिया एडिटेबल पॉली के अंदर पहले, फिर यहाँ से पॉलीगन सेलेक्ट करके, ठीक है। आप देखेंगे एक बार, हमें पहले कमांड से बाहर आना पड़ेगा, ठीक है। ये बाहर आ गया हूँ मैं, और फिर मैंने इसे सेलेक्ट किया, यहाँ से पॉलीगन सेलेक्ट करा और उसे सिंपली ऊपर वाले जो पॉलीगन है मैं सारे कंट्रोल के साथ मैं सारे प्रेस कर लेता हूँ, ठीक है, सेलेक्ट कर लेता हूँ जितने एरिया में मुझे ग्रास लगानी है, ठीक है, मुझे इतने एरिया में ग्रास लगानी है। सिंपली ये वाला क्लिक किया हुआ मैं यहाँ से इसे असाइन कर देता हूँ, और यहाँ से आप करेंगे सोर्स एडिट करेंगे तो आपको ग्रास दिखाई भी देगी, ठीक है। अभी ग्रास क्यों नहीं दिखाई दे रही, क्योंकि हमने ये अभी बम्प वाला हमारा शो कर रहा है। अब आप देख करेंगे शो तो आपकी ग्रास दिखाई देगी, लेकिन ग्रास जो दिखाई दे रही है ये देखेंगे आप इसका, ठीक है, साइज़ बहुत गैप बीच में है, ठीक है, गैप बहुत है, मुझे कम करना है तो यहाँ से आप इसे टाइलिंग दे सकते हैं। मैं फाइव फाइव करता हूँ, ठीक है, तो आप देखेंगे फाइव फाइव ज़्यादा हो गई है, फाइव फाइव नहीं करता मैं, थ्री थ्री करके देखता हूँ, थ्री देन अगेन थ्री, ठीक है। आप देखेंगे ये हमने इस पर ग्रास का मटेरियल दे दिया है, ठीक है, लेकिन ये ढंग से आया नहीं है, ठीक है। इसके लिए क्या करेंगे, हम इसे यू वी डब्ल्यू मैप देंगे। यू वी डब्ल्यू मैप पे जाएंगे यहाँ पे आप, ठीक है, U V W map then box पे क्लिक करेंगे, ठीक है, और वहाँ से इसे सही कर लेंगे। जैसे ही मैंने यू वी डब्ल्यू मैप दिया ये हमारा ठीक हो गया है। आप देखेंगे कि कुछ इस टाइप का ये बना है, ठीक है, हमारा इतना ये बन चुका है अभी, ठीक है। अभी मैं सिंपली इस पर वाइट कलर देता हूँ, इसका टेक्सचर हम नेक्स्ट वीडियो में देंगे, ठीक है। इसका टेक्सचर मैं अभी नॉर्मल ऐसे ही वाइट कलर का दे दे रहा हूँ, ठीक है। अगली वीडियो में इसमें हम थोड़ा टेक्सचर जो बचा हुआ है वो पार्ट कंप्लीट करेंगे, ठीक है। हमारा ये इतना बन चुका है, बाकी अभी हम नेक्स्ट वीडियो में बनाएंगे, ठीक है। आप देख सकते हैं कि हमारा ये कुछ इस टाइप का अभी तक बन गया है, ठीक है। बाकी हम नेक्स्ट वीडियो बनाएंगे। अभी तक किसी ने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कीजिए, वीडियोज़ को लाइक कीजिए एंड शेयर कीजिए। बाकी अब हम नेक्स्ट वीडियो में बनाते हैं।